Everyone welcome back to channel NCERT fully solved with Shelly. तो आज हम करने जा रहे हैं class 7 का साइंस का chapter number 7 weather climate and adaptations of animals to climate. ठीक है, आ, मैं क्वेश्चन आंसर सॉल्व कर रही हूँ। तो क्वेश्चन नंबर 1 पे आते हैं। Name the elements that determine the weather of a place. कि क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं, क्या चीज़ें होती हैं जो, अ, एक जगह के मौसम को डिस्क्राइब करती हैं, डिटरमिन करती हैं कि इस तरह की एलिमेंट्स होंगी तो ऐसा मौसम होगा। तो वो अब हमें चीज़ें बतानी है, ठीक है। एक सेकेंड। हम्म, तो क्या है आंसर? टेम्परेचर, वहाँ का कितना टेम्परेचर है, कितना तापमान है। ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी क्या होता है? ह्यूमिडिटी होता है कितनी नमी है वहाँ पे, पानी मतलब हवा में कितनी नमी है, पानी कितना है हवा में, वो चीज़ होती है ह्यूमिडिटी। जैसे अगस्त सितंबर के मंथ में देखोगे ना आप, चिपचिपी से ज़्यादा शुरू हो जाती है, मतलब हर जगह बॉडी पे चिपचिप हो रही होती है। वो क्या होता है कि जब, अ, ह्यूमिडिटी होती है वेदर में, मतलब, अ, मौस-, पा-, हवा में चिपचिपी नमी होती है, तो उसको कहते हैं ह्यूमिडिटी। रेनफॉल, कि वहाँ पे बारिश कितनी होती है, विंड की स्पीड कितनी है, मतलब हवा कितनी तेज़ से चलती है, एयर का प्रेशर कितना है। तो ये सारी चीज़ें, चीज़ें होती हैं etcetera are the elements of the weather, because the weather of a place can be determined using these elements. क्योंकि ये सारी चीज़ें जो होती हैं, ये, अ, एक, ये सारी एलिमेंट्स ही डिटर्मिन, डिटर्मिन करती हैं कि वेदर कैसा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when are the maximum and minimum temperatures likely to occur during the day. मतलब कि दिन में सबसे ज़्यादा तापमान और सबसे कम तापमान कब होगा पूरे दिन में। तो अब देखो, सबसे मैक्सिमम टेम्परेचर, मैक्सिमम मीन सबसे ज़्यादा गर्मी जो जितने लेवल तक पहुँच सकती है, तो वो जो होगी वो सबसे ज़्यादा दोपहर में होगी, ठीक है। और जो सबसे कम टेम्परेचर होगा वो बिल्कुल सुबह सुबह होगा, बिल्कुल जैसे 4 बजे हम उठते हैं ना, गर्मियों में भी कई बार ठंड लग रही होती है, क्यों? क्योंकि वो दिन का सबसे कम टेम्परेचर होता है। और कई बार गर्मियों में दोपहर को चले जाओ बाहर 2 बजे तो इतनी तेज़ गर्मी होती है कि निकल ही नहीं सकते। रीज़न बीइंग क्योंकि तब टेम्परेचर सबसे मैक्सिमम होता है, मैक्सिमम मीन सबसे ज़्यादा। So, so what we'll write here is answer number 2, the maximum temperature of the day occurs generally in the afternoon. Generally means आमतौर पे आफ्टरनून में होता है, while the ma-, minimum temperature, while means, uh, हाल-, हालांकि जो सबसे कम टेम्परेचर होता है occurs generally in the early morning, कि वो ज़्यादातर, uh, सुबह सुबह होता है अर्ली मॉर्निंग में, ठीक है। So next question is fill in the blanks. अब हमें ब्लैंक्स फिल करने हैं।
The average weather taken over a long time is called climate of the place. तो एवरेज वेदर क्या होता है कि मतलब यहाँ का कैसा क्लाइमेट रहता है। हम जाते हैं ना शिमला तो हम कहते हैं कि वहाँ का क्लाइमेट कैसा है यार, तो वो होता है द एवरेज वेदर, मतलब नॉर्मली वेदर कैसा रहता है। तो average weather taken over a long time is called, जो ज़्यादातर टाइम होगा वही होगा ना कि भाई शिमला में तो ठंड होती है, वहाँ का क्लाइमेट बड़ा अच्छा होता है, हम कहते हैं ना। हाँ, तो इट मीन्स वहाँ का जो एवरेज वेदर है वो ज़्यादातर ठंड का रहता है। So average weather taken over a long time is called climate of the place. Next है, a place receives very little rainfall and the temperature is high throughout the year. The climate of that place will be dash and dash. तो कि एक जगह है जहाँ पे बहुत कम बारिश होती है और वहाँ की जो टेम्परेचर है, तापमान है, वो बहुत तेज़ रहता है पूरे साल में, लाइक गर्मी बहुत रहती है उस प्लेस पे। तो क्लाइमेट कैसा होगा उस जगह का? वहाँ का क्लाइमेट होगा हॉट एंड ड्राई। अब सपोज दुबई लगा लेते हैं, दुबई सबको पता होगा, रेतिया इलाका है, या राजस्थान लगा लो। अब वहाँ बारिश तो बहुत कम होती है लेकिन तापमान जो टेम्परेचर है वो बहुत तेज़ रहता है। तो टेम्परेचर तेज़ मीन्स बहुत गर्मी होना, तो बारिश नहीं होएगी तो ड्राइनेस होगी, तो it means hot and dry, है ना, सूखा रहेगा। थर्ड है, the two regions of the earth with extreme climatic conditions are dash and dash. तो जो दो रीजन्स हैं अर्थ की एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशंस के साथ, जहाँ पे बहुत तेज़ गर्मी है या बहुत तेज़ बारिश होती है या बहुत तेज़ ठंड पड़ती है, वो कौन से हैं? एक्सट्रीम मीन्स हद से ज़्यादा क्लाइमेटिक कंडीशन है, वो हुई tropical region and polar region, है ना। तो ये दो हो गए। अब क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं, indicate the type of climate of the following areas. कि इंडिकेट मीन्स हमें इनके बताना है कि कैसा क्लाइमेट यहाँ पे रहता है। जम्मू एंड कश्मीर में कैसा रहता है? Moderately hot and wet climate for a part of the year, extremely cold in winter. ठीक है, कि जो पार्ट, अ, साल का कुछ पार्ट है वहाँ पे या तो हल्का सा गर्मी रहती है और बारिश वाला वेट गीला गीला सा क्लाइमेट रहता है, लेकिन अगर सर्दियों की बात करें तो वहाँ पे बहुत ठंड होती है। Kerala, Kerala very hot and wet as it is a coastal area. ठीक है, तो वहाँ पे बहुत तेज़ गर्मी भी होती है और बहुत गीला भी होता है। क्यों? क्योंकि कोस्टल एरिया है, बिल्कुल ऐसे समुद्र के पास पड़ता है ना, इसलिए। अब राजस्थान क्या है? Hot and dry because the temperature is high during most part of the year, but during winter which last only for a few months the temperature is quite low. This region receives very little rainfall. तो राजस्थान का टेम्परेचर है, अ, वहाँ पे अभी बात हुई थी हमारी ऊपर कि बहुत गर्म और बहुत सूखा होता है, हॉट एंड ड्राई होता है, क्योंकि वहाँ का जो टेम्परेचर है, तापमान है, वो बहुत ज़्यादा रहता है मोस्टली। अब जैसे अगर आप अप्रैल से बात करो ना, अप्रैल से वहाँ गर्मियाँ शुरू हो जाती हैं और वहाँ ऑलमोस्ट नवंबर तक गर्मी रहती है बहुत तेज़। ठीक है, लेकिन सर्दियाँ जैसे ही आती है, दिसंबर का मंथ शुरू होता है, तो दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, ये चार महीने होते हैं जब वहाँ पे टेम्परेचर बिल्कुल लो होता है, बहुत ठंड लगती है वहाँ पे। पर इस रीजन में रेनफॉल बहुत कम होती है।
सो नेक्स्ट है नॉर्थ ईस्ट इंडिया। अब नॉर्थ ईस्ट इंडिया कौन सा होता है? जैसे मेघालय हो गया, ये सब एरियाज जो होते हैं ना वो नॉर्थ ईस्ट में आते हैं, आसाम। तो वो वेट होते हैं because the north eastern India receives rain for a major part of the year. अब वो गीला रहता है बिल्कुल, क्यों? क्योंकि वहाँ पे ऑलमोस्ट साल के इतने महीनों में बारिश ही बारिश रहती है। So because the north eastern India receives rain for a major part of the year. ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the two changes frequently, weather और क्लाइमेट। तो फ्रिक्वेंटली क्या चेंज होता है, क्लाइमेट या वेदर? अभी हमने पढ़ा था वेदर तो मौसम हो गया, क्लाइमेट क्या होता है कि वहाँ पे जो लंबे दौर तक चलता है, पूरे साल में कितना लंबा पार्ट चलता है वो होता है क्लाइमेट। तो वेदर तो एकदम से जैसे वेदर चेंज हो गया, हम कहते हैं ना कि एकदम से सर्दी आ गई, एकदम से बारिश आ गई, अभी गर्मी थी तो बारिश हो गई, तो इस तरीके से। So weather changes frequently, frequently means जो ज़्यादा जल्दी होता है। So which are some of the characteristics of animals. अब हमें इन एनिमल्स के करेक्टरिस्टिक्स बता रहे हैं कि क्या क्या है। ठीक है, अब tropical, for each characteristic indicate whether it is adaptation for tropical rain forest और polar region. Do you think that some of these characteristics can be adapted for both region? तो चलो बताते हैं। अब जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है जहाँ पे बहुत बारिश होती है, वहाँ पे diets heavy on fruits, loud voice, sticky pads on feet, bright colours, strong tails, long and large beak. ठीक है, अब ये वहाँ के एनिमल्स की करेक्टरिस्टिक्स बताते हैं कि वहाँ के diets heavy on fruits, fruits ज़्यादा खाते हैं वो, uh, बहुत तेज़ आवाज़ होती है उनकी, फीट पे स्टिकी पैड्स होते हैं क्योंकि वहाँ बारिश होती है तो वो फिसल सकते हैं, इसलिए उनके पैरों में स्टिकी पैड्स होते हैं। ब्राइट कलर्स के होते हैं वो, स्ट्रॉन्ग टेल, उनकी पूंछ बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, और long and large beak, beak means उनकी जो चोंच होती है वो बहुत तेज़ और लंबी और बड़ी होती है। अब पोलर रीजन, पोलर कौन से होते हैं? जो बिल्कुल बर्फ़ पे रहते हैं, ऐसे होते हैं ना जैसे आर्कटिक, ये सब अंटार्कटिक, वो सब होते हैं ना, पोलर रीजन्स होते हैं। जैसे पोलर बियर बिल्कुल ऐसे फरी फरी सा होता है, सो वो तो पोलर रीजन में क्या होता है, वाइट फर होती है उनकी, नीड टू माइग्रेट, इधर उधर जाना पड़ता है उन्हें, layer of fat under skin, skin के नीचे बहुत मोटी लेयर होती है उनकी फैट की, and wide and large paws होते हैं। पॉज क्या होते हैं, जो पाँव होते हैं ना उनके, वो तो बहुत बड़े बड़े और लार्ज होते हैं। तो इसलिए different characteristics, I think different characteristics can be adapted for different regions. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The tropical rain forest has a large population of animals, explain why it is so. कि जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है वहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन एनिमल्स की, ऐसा क्यों?
In tropical rain forest days and nights are almost equal in length throughout the year. अब जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं, जब बारिशें आती हैं तो दिन और रात ऑलमोस्ट इक्वल हो जाता है पूरे साल में, ठीक है। अब जो टेम्परेचर है इन रीजन का varies from 15 to 40 degree during the year. तो मिनिमम 15 रहता है, मैक्सिमम 40 डिग्री रहता है। These region get plenty of rainfall. अब यहाँ पे बारिशें तो बहुत होती है। So because of continuous warmth and rain, एक, अ, गर्माइश और बारिश की वजह से जो लगातार होती रहती है, this region supports wide variety of plants and animals. तो उस वजह से इस रीजन में बहुत सारे प्लांट्स होंगे, तो प्लांट्स होते हैं तो बहुत सारे एनिमल्स आते हैं खाने के लिए उन्हें, सो इसलिए वहाँ पे वो बहुत सारे होते हैं। The climatic conditions in rain forest are highly suitable for supporting an enormous number and variety of animals. तो ये जो क्लाइमेटिक कंडीशन रेन फॉरेस्ट के होते हैं ये बहुत सपोर्ट करते हैं एंड बहुत सारे वेराइटी ऑफ एनिमल्स को। So that is why the tropical rain forest has a large, large population of animal, animals. तो इस वजह से ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है वहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स रहते हैं। Next question number 8 is explain with examples why we find animals of certain kind living in a particular climatic conditions. अब हमें एक्सप्लेन करना है कि क्यों हमें एनिमल्स ऐसे मिलते हैं कुछ काइंड के जो पर्टिकुलर क्लाइमेटिक कंडीशन में ही रहते हैं, ठीक है। अब animals are adapted to the condition in which they live. तो एनिमल्स जो होते हैं वो अडेप्ट हो जाते हैं कि जहाँ पे रहते होते हैं वो वैसे ही हो जाते हैं। So these adaptations are the just because of long process of evolution. तो ये अडॉप्टेशन क्यों होता है कि एक बड़ा प्रोसेस है इवोल्यूशन का। जैसे उसने वो, अ, अब सपोज चूहा, अ, बिल्ली, बिल्ली चूहे को खा जाती है, बिल्ली को डॉगी खा जाता है, तो इस तरीके से वो लार्ज लॉन्ग प्रोसेस है। It would be difficult for them to survive if they are moved to region having different climatic condition than from their habitat. तो अब जो जहाँ से वो पे-, पैदा होते आ रहे हैं, अगर उन्हें उन रीजन से छोड़ के, अब सपोज हम, अ, पे-, पेंगुइन है या पोलर बियर है, उसको बर्फ़ में से उठा के हम गर्मी में ले आए तो वो रह ही नहीं पाएगा बेचारा, वो मर जाएगा। सो इसलिए वो अडेप्ट नहीं कर पाते इन सिचुएशंस को। Um, so consider the following example. देखिए वही एग्जाम्पल आ गई। A polar bear has thick layer of fat under the skin which acts heat insulator. अब जो पोलर बियर है उसकी स्किन के नीचे बहुत मोटी लेयर है फैट की और जो गर्माइश देती है उसको। It protects the bear from extreme cold climate of polar region. अब वो इतने ठंड से उसको बचाती है। The polar bear cannot survive if it is move to hot and dry desert region. अब उसको अगर हम गर्मी में रख दें तो उसके अंदर भी गर्मी है तो वो रह ही नहीं पाएगा। अब मंकीज है, monkeys have long tails for grasping branches, adapted to live in tropical rain forest. It cannot survive in polar regions, right. अब मंकीज जो है वो अपनी पूंछ घुमा घुमा के इधर से उधर टहनी पे जंगलों में घूमते रहते हैं। अब अगर हम उनको बिल्कुल प्लेन जगह पे बर्फ़ में छोड़ दें पोलर रीजन में तो वो रह नहीं पाएँगे ना। तो इसी तरीके से हमारे साथ भी, हमें भी थोड़ी सी दिक्कतें तो आती है, लेकिन वी आर ह्यूमन बींग्स तो हम कई बार अडेप्ट कर लेते हैं, बट जो एनिमल्स हैं वो नहीं कर पाते।
क्योंकि उनके अलग अलग फीचर्स होते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है how do elephant living in the tropical rain forest adapt itself तो एनिम जो हाथी होते हैं, वो कैसे अडेप्ट करते हैं? It has adapted to the condition of rain forest in many remarkable ways it uses its trunks as a nose because of which it has a strong sense of smell तो उस, वो अपनी जो ट्रंक होती है, उसकी जो सूंड होती है, उसको नाक की तरह यूज़ करता है, जो बहुत तेज़ स्मेल को uh, मतलब बहुत सेंस कर लेती है स्मेल को। The trunk is also use by it for pick अब वो ट्रंक से, सूंड से खाना भी उठाता है, ठीक है? uh, जो उसके टस्क हैं वो टीथ मॉडिफाइड टीथ हैं। ये ट्रीज़ की बाग को जो है वो तोड़ सकते हैं और एलिफेंट्स उसको आराम से खा सकता है। So the elephant is able to handle the competition for food rather well ठीक है? तो वहाँ पे वो आराम से खाना खा सकता है, उसको कोई दिक्कत नहीं है। Large ears of the elephant help it to hear even very soft sounds उसके कान इतने बड़े होते हैं कि उसको हल्की सी आहट भी उसको आराम से सुनाई दे जाती है। They also help the elephant to keep cool in the hot and humid climate of rain forest तो उसकी वजह से हाथी जो है वो ठंडे भी रहते हैं, ठीक है? अब नेक्स्ट क्वेश्चन है a carnivore with stripes on its body moves very fast while catching its prey it's likely to be found in अब एक ये कार्निवोर है एनिमल जो जिसकी बॉडी पे स्ट्राइप्स हैं और वो बहुत तेज भागता है अपने प्रे को पकड़ने के लिए। प्रे का मतलब क्या होता है? जो खाना वो खाता है। So it is likely to be found in कहाँ पे मिलेगा जो तेज भागता है? वो मिलेगा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, जिसे टाइगर होता है, वो भागता जाता है खाने के लिए अपने प्रे को। तो इस तरीके से। Now which feature adapt polar bears to live in extremely cold climate क्या फीचर है जो जिससे पोलर बियर यहाँ पे रहते हैं? वाइट फर है फैट ब्लो स्किन है नीज कीन सेंस ऑफ़ स्मेल है। ठीक है थिन स्किन तो उनकी है नहीं तो वो क्रॉस हो गया। लॉन्ग टेल भी नहीं है उनकी। White body paws for swimming gills for respiration तो ये तो उनका हो गया गिल्स फॉर रेस्पिरेशन फ़िश का। तो हमारा आंसर है फ़र्स्ट वाला। नेक्स्ट ऑप्शन है विच क्वेश्चन है question number twelve which option best describes the tropical region तो ट्रॉपिकल रीजन को कौन सा डिस्क्राइब करता है? Best hot and humid moderate temperature तो ट्रॉपिकल में तो क्या होगा? हॉट और ह्यूमिड मीन्स गर्म भी होगा और वहाँ पे नमी भी होगी ह्यूमिडिटी भी होगी। So with this we have finish your chapter कुछ क्वेरी रही तो प्लीज़ कमेंट करके बताओ। Till then take care and please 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 subscribe ज़रूर करके जाना। आपको पूरा क्लास सेवेंथ के सारे साइंस के सॉल्यूशन सॉल्व है ऑलरेडी ऑलरेडी आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो। बाय गाइज प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना। Take care bye bye have fun.